इस वक्त की बड़ी ख़बर के साथ दिल्ली में विभिन विभागों में अधिकारियों से भी मिलेंगे तो इस वक्त की बड़ी और अहम जनकारी बता रहे हैं आपको हिमाचल सी आपदा सिने पटे के लिए केंद्र सरकार से आर्थिक मदद लाने का भी परियास करेंगे हिमाचल ने मांगी दो हजार करोड की अंत्रिम राहत इस वक्त की बड़ी आम जनकारी बता रहे हैं हिमाचल सी आपदा सिने राहत लेने दिल्ली रवाना हो गये हैं इस वक्त की बड़ी और हम जनकारी आपदा सिने पटने के लिए केंद्र सरकार से आर्थिक मदद लाने का भी परियास सिने शुक्त करेंगे इस वक्त की बड़ी ख़मर बता रहे हैं हिमाचल सी इस वक्त के लिए राहत लेने दिल्ली रवाना हो गये सिएम सुख्विंदर सिंग सुखू दिल्ली में विभन विभागों में अधिकारी उसे भी मिलेंगे। आप दस निपर्टे के लिए केंदर सरकार से आर्थिक मदद लाने का पर्यास करेंगे। हिवाजल में पछले एक हपते से भारी वारिस जारी है। इस मानसुन सेजन में पचपंदेनों में 113 बार लैंड स्लाइड हुआ है। बारिस और लैंड स्लाइड से जोड़ी घटनाओं में अब तक 330 लोगों की मौत का दावा किया जा रहा है। इसी बीच शुक्रवार को राजी सरकार ने एस्टेट डिजास्टर घोसित करने करने ने लिया। लुक्रवंतरी सुक्विंदर सिंग सुक्खु ने कहा कि कुछ देर में इसकी नोटिफिकेशन जारी कर दी जाएगी। एस्टेट डिजायर घोसित होने के बाद प्रदेश में राहत और बचाव कारे में तेजी आ सके। कम से कम दस हजार क्रोड का नुकसान हो चुका है। हमारे सभी परशासने कदिकारी रोज दिन रात लगकर जो आपता पेड़ी तो उनको रहात पुचाने का कारे कर रहे हैं। सैना की मदद भी ली जा रही है। और जो कांगड़ा और इंदौरा में वेक्विशन हुआ। इतनी स्पीड अफ वेक्विशन हुआ। रास्टिया चैनल चला रहे हैं कि सरकार की जो है। और आम लोग बूल रहे हैं कि सरकार दिन रात मेहनत कर लेगे। इस सिलसले में अब हमें पाकेंदर सरकार से अंतरिम रहात की पहली किष्ट की जरूरत है। और समय के अनुसार अगर जरूरत को पूरा किया जे तो अच्छा है। लेकिन हमारी सरकार अपने संसादनों से जो भी घर उजड़े हैं, जिन घर भी तूटे हैं। क्योंकि बड़ी मेहनद से किसान, हम आदमी अपने घर को तिनका तिनका जोड़कर बनाता है। आज वो उजड़ गए है, उसका, उनको मदद करना सरकार का दायता भी है। हम अपने संसादनों से भी पूरी कोशिश करेंगे कि उनको मदद करेंगे। आज हम अपनी केंदर सरकार के गुछाथ में हैं। केंदरी टीम आच चुकी है। क्या कहते हो तो उनके पास है। लेकिन हम अपने राज्या में तो रास्ट्या राज्या आपदा घोशित कर रहे हैं। और इस सिलसले में अभी हम जो भी है मेरी अधिकारियों से बात हुई है और इसकी नोटिफिकेशन आज हो जाएगी मैं तो उन चारों उनसे जेपी नड़ा जी ने कम से कम इतना तो हाल तो पूछा कि आपकी हम क्या मदद कर सकते होम मिनिस्टर प्राइमिनिस्टर साब ने हाल तो पूछा लेकिन चारों सांसद जो यहां की जनता के दुवारा चुनेवे नमाइंदे हैं क्या उनका ससंसद जो चली वी थी उसमें भी सवाल नहीं पुछा आये जासे कितना नुक्सान वर कब तक आप उसकी डिजास्टर मेंजमेंट के लि आप सत्ता सुख प्राप्ति क्राप्त कर रहें लेकिन लोगों की अवाज में कहां आपने संसद में आपता में रहात उठाई इस बारे में आप वोग्यमंतरी सुक्विंदर सिंग सुखू सिर्म और परवास पर रहे हैं आपको उधादे के मुखे मंतरी आज हेलिकॉप्र इसके बाद कच्ची धांक सड़क का भी उन्होंने निरत चड़ किया अब यहां के हाल देखें जो कि 1970 से यह गौन डिजाट होता जा रहा है और इसका कोई पर्मानेंट समाधान नहीं निकाला गया है तकरीवान आज कुछनजा वरस हो गये हैं इस गौन पर हमेशा आपदा आती रही है मैं तो यह मानता हूं कि जो मैंने हाला देखे है पच्चमन वरस में से यह लोग मांग कर रहे हैं किस नाले का पर इस नाले की चैनलाइजेशन कैसे होनी है वो स्टडी का विशे है कि कैसे है ऐसा ना हो कि हम चैनलाइजेशन करें और जब बादन फटे तो और भी गौन को दूसरी तरफ जहां को लोग को बसे हैं और गौन को नुक्सान हो जाएं पर मेरा यह मानना कि इन चीजों को देखना बहुत जूरूरी है आम आदमी के परिवारों को नुक्सान ना पहुंचे हमारी सरकार इस विशे पर मैं खुद अध्यान करवाँगा कि कैसे इसको करा सकते हैं लेकिन अध्यान करवाने के लावा जिस परकार का लहसा आ रहा है है यहां उमीद बहुत कम नजराती है लेकिन अभी जिन घरों को नुक्सान पहुंचा है उनको अभी हमने दस दस अजार फौरी रिलीव दी है मैं जानता हूं कि जिसके घर में सील्ट आ जाती है तो दस अजार से कुछ नहीं ता पूरा मकान ही हिल जाता है उनको फौरी रहात के तो पर एक लाक पे देने की हमन मुख्यमंतरी सुकविंदर सिंख सुखु ने बताया कि 36 गड़ राजसरकार ने हिमाचल परदेश में भारी वारिस से आई आपदा से नपटने के लिए प्रदेश शरकार को 11 करोर रुपए की सायता राश्री आपदा राहत को उसके लिए परदान की है उन्होंने 36 गड़ खुसान हुआ है राजसरकार यूध अस्तर पर राहत यह पुनर्वास कारे चला रही है उन्होंने परदेश की खुले मन से मदद करने वाले सभी अंसदताओं का भी अभार व्यक्त किया हिमाचल सरकार ने विधायक छित्र विकास नीधी को लेकर एक बड़ा फैसला लिया है सरकार ने एमेले फंड से लोगों के घरों की सुरक्षा दिवार लगाने और चैनलाईजेसन के अनुमती दे दी है हवाई मुख्यमंतरी सुखविंदर सिंग सुख्षो ने कहा कि सरकार ने भारी वारिस से हुई तबाही को देखते वे विधायक नितीक हर्च करने के नियमों में बदलाव किया है ऐसे परदेश के उन लोगों को भी राहत विलेगी जिनके घर लैंड श्लाइट के वजह से अनसेफ हो गए है एस साल भारी वारिस से जिनके घरों को खत्रा वैदा हुआ है उन्हें ही बजट दिया जाएगा और ये नियम 31 मार्ज 2024 तक रिलेक्स किये गए है अब सभी 68 विधायक अपने अपने चुनाव छेत्रों में लोगों के घरों के आगे और पीछे दिवार लगाने के लिए बजट दे सके है है माचल में बारिस से लोक निर्मार विभाग को सबसे जादा नुकसान हुआ है अब तक 26 करोड का नुकसान लोक निर्मार विभाग को हो चुका है प्रदेश में अभी भी बारिस का कहर जारी है और प्रदेश में 600 सड़के अभी विवन्द हैं वही लोक निर्मान मंतरी विक्रम आदित सिंग ने सची वाले में पत्रकार वारता की इस दौरान उनने कहा कि प्रदेश में बारिस से इस बार भारे नुक्सान हुआ है प्रदेश सरकार और मुख्यमंतरी लगतार परभावी छेतर का दौरा कर रहे हैं और लोगों को राहत देने का काम कर रहे हैं साथी उन्होंने प्रदान मंतरी ग्रामीड सड़क योजना के तहत केंदर सरकार दौरा जारी दोह करने की केंदर सरकार का भी आभार जताया जो इस समय ये बहुत बड़ी एक उपलब्दी हमारे डिपार्टमेंट की रही है उसके लिए मैं केंद सरकार का धन्यवाद करना चाहता हूँ हमारे मानने मुखे मंत्री जी जिनके अथक प्रयासों से केंद सरकार से ये सयोग हमको मिला है उन्होंने इस मुद्दे को कई बारी उठाया मैं खुद मंत्री जो ग्रामीन विकास मंत्री है उनसे हम कई बारी मिले उन्होंने इसको दिया है उसके लिए मैं उनका धन्यवाद करता हूँ और दलगत राजनीती से उपर उठकर इसमें बहुत लोग कह रहे हैं कि ये भाजपा की सरकार है वहां से लेकर आए हैं ये है मैं इन चीजों मैं नहीं जाना चाहता हूँ यही माचल प्रदेश को मिला है कई कह रहे हैं कि भाजपा के समय से था अगर पूर सरकार के समय से ये था तो वो अपने समय में क्यों नहीं लेकर आए यह हमारी सरकार की अतर प्रियासों की वज़ा से हम इसको प्रदेश में लाने में सफल हुए हैं और इसमें मुख्यमंतरी जी का एक बहुत बड़ी सकरातमक भूमी का है और हमने भी इस विशे को उठाया है ये जरूर है कि पूर सरकार में भी इसका योगदान रहा है मगर इसमें कोई किसी के ओपर जो है कोई श्रे लेने की बात नहीं है It is about the developmental trajectory of माचल परदेश और सरकारे जो है वो continuity में चलती है जो पूर सरकार दोबारा काम किये गए है उनको वरतमान में नई उन्चाईयों पर लेका जाना ये हमारा दायत्व है और उसके लिए हम वचनवद भी है उसके लिए हम संकल्पित भी है और उसको हम मुझबूती से आने वाले समय में हिमाचल में इस कार्य को करने का पूरा प्रयास करते रहे रलधाने श्रिम्रा में इस समय कई लोग अस्थाई राहत सीरों में रहने को मजबूर हो गए अपनी जीवन भर की कमाई से बनाए बहुत उम्मीदों और सपनों के साथ बनाए आश्या ने आज उन्ही के जान के लिए खत्रा बन गए है इन्ही घरों में कुछ दिन पहले ये लोग जब ठक हार कर श्राम को घर लोडते थे तो एक आराम, सुकून और सुरक्षा का एहसास ये घर उन्हें दिलाया करते थे और आज अपनी आखों के सामने इन्ही घरों के खत्रों की जद में आती ही छोड़ना पड़ रहा है शिम्ला को जो जखन मांसून ने दिये हैं शायद आने वाले कई साल ये जखन अभ़र नहीं पाएंगे आज हम मौजूद है पागली में जहां पे वो लोग रह रहे हैं जिनके घरों पे खत्रा मन रहा है अपने सामने अपनी पूरे जीवन भर की जो कमाई है उससे जब आशियाना कोई बनाता है वहाँ पे जब रहता है वहाँ कई सपने से जाता है कई उमीदे होती है और वहाँ से जो है पुरा जो आपका जो पूरे दिन का जो दिन चर्या है वो तै होती है जब शाम को ठके हारे लोटते हैं तो उसी घर में आके हम आराम करते हैं लेकिन आज इस तरह सभी में कई लोगों को भीगर कर दिया है और आज हम ऐसे लोगों से बात करने ही हाँ हैं जो अपना घर छोड़कर यहां मौझूद है क्योंकि उनके घर पर खत्रा है पेडों का साया कुछ इस तरह मन राया है जिन पेडों पर कभी हूँ अभिमान करते थे देवदारों पर अभिमान करते थे आज वही हमारी जान के लिए आफ़त बने हुए हैं और इन ही पेडों के साय से घब आकर कुछ परिवार यहां ठहरे हुए हैं ताकि अपने को अपने परिवार को सुरक्षित रख सके आपका नाम क्या है पुनम आप थोड़ा सा बताएंगे कि आप कहां रह रहे थे और अभी यहां पर क्यों आए हैं आपके घर क्या कोई खत्रा है या जो आभी तरा सी दिया एकि उसमें किस तरह का वहां पर खत्रा मेसूस अब हुआ है वर्ला जिए हमारे घर के उपर पेड़ गिर चुके हैं अब और भी खत्रा है हमें हम उसके काटने की गुजारिश कर रहे हैं कुछ जो जहां पर पेड़ गिर चुकी है नुफसान हो चुका है जाने जा चुकी है उससे बेदर कि अभी भी हमारे को थोड़ा सेफ किया जाए और उसकी वैसे हम यहां पर बैठे हुए है जा चार पास दिना जमी हो गए है तो पेड़ जल्दी से जल्दी काटे जाए जिस को अपने घरों से जाने के लिए डर लग रहा है और खत्रा है उनकों की कप पेड़ा जाए और कव ही नीचे पूरा मलवा उतर आए कोई नहीं पता लगा जिसें यह त्रासदी हुए फागली में लोग वहां पे कुछ मरे हैं कुछ ने अपनी जान गवाई है आप लोग व ही मनुबार दिया अब जिसा से यह हादसा हुआ है इसमें आपका घर भी जदना है तनुम मेरे घर के ऊपर दो पेड़u मेरे घर के मेरे घर पर गरें लेकिन मेरे घरी पीड़ने के उछे नेच्टे चार में रहे चारा घर बच गए लिए मैं लालकुठी हाविए पारली म सब्सक्राइब करें लाइट शीनी पर बारी सुवार इतनी लगी थी कि हम भवान के बाद हाथी जोड़ें कि भवान क्या करना यह रुकेंगे एक छोटी सी ब्रेक के लिए ब्रेक के बाद जल्द हाजर होंगे देखते रहिए एन्पी नियूस ब्रेक के बाद एक वर्ट फिर से आप सभी का स्वागत है बढ़ेंगा अगली खबर के ओर हमाचल में आई आप दस सी भारी नुकसान हुआ है ऐसे में विपक्ष के साथ साथ अब सत्ता पक्ष के विधायक भी विसेश सत्र बुनाने की मांग कर रहा है सुधिर श्वर्मा के बाद आप कॉंग्रिस की पुर्व अध्यक्ष और फियोग से विदायक कुल्दीप राठोर ने भी विधान सभा सत्र बुलाने की मांग की है राठोर ने कहा कि उन्होंने मुख्यमंत्री से बात्चित की है और उन्हें विधान सभा का सत्र जल्द बुलाने का सुझाओ दिया है पूरो मुख्यमंत्री ठाकुर जैराम जी से भी मेरी बात हुई उनको भी मैंने यही बात कही कि इस वक्त सामुईक परियास की जुरूरत है क्योंकि अभी हमारे जो इमाचल के मेंबर पार्लेमेंट है जो बारती जनता पार्टी के सांसद है उनका रोल भी उनको भी सक्रिय बुमियुक का में आने की जुरूरत है जो कहीं न कहीं हमें लगता है कि बहुत कम परियास हो रहा है तो अगर हम इस तरह का कोई प्रस्ताव लाते हैं और उस प्रस्ताव पर पक्ष पी पक्ष सब की सहमती मिलती है तो निश्चित तोर पे केंदर सरकार पे दबाव होगा और हमारे सभी लोग हमारे जो सांसद हैं वो भी जाकर बात करें हिमाचल से तो बारती जिन्ता पार्टी के राष्टिय धक्ष भी है शिरी जेपी नडड़ा जी और शिरी अनुराग ठाकर जी भी यहां से मंतरी है तो दिल्ली में हमारी आवाज में दम है लेकिन उस आवाज का सदूपयोग करने की जरूरत है मेरा ये मानना है कि इस आपदा में अगर हम सम मिलके प्रयास करेंगे तो हमें दिल्ली से मदद मिलेगी और हम हिमाचल प्रदेश जो दश को पीछे चला गया है हम जो है रेस्टोरेशन का काँ सीम सुखविंदर सिंख सुखु ने केंद्री मंतरी अनुराग ठाकुर्ष सहीत प्रदेश की चारू सांसदों पर नसाना सादा उन्होंने कहा कि परदेश में भारी बारिस बाड़ बादल फट ने और लाइंड श्लाइट से भीसर तवाई हुए दस अजार करोड से ज्यादा का नुकसान हो गया है लेकिन राज जी के सांसदों के डेलिगेशन ने इस आपदा को लेकर पीएम नरेंद्र मोदी ग्रहमंतरी अमत साथ से मिलने की कोशिस नहीं की साथी उन्होंने कहा कि लोकसभा के मानसुन सत्र में भी परदेश में हुई तवाई को लेकर सवाल नहीं पूछे गया सांसदों को अब इसका जवाब परदेश के जनता को देना होगा मैं हमाचल से चुनेवे सारे चारो सांसदों से ये पूछना चाहता हूँ कि इस राज्या में इतनी बड़ी आपदा आई है और पार्लेमेंट सेशन लगा है आप राजनिती करने की बजाए सुहां से हमें अंतरिम मदद मुनाने के लिए आज तक क्यों नहीं मिले हलाकि जेपी नड़ा जी ने हमेशा फोन करके पूछा है पिछली बारी आपदा में उनका भी अनुराग जी का भी फोना था लेकिन आज तक चारो संसत कठे होकर तो मिलनी पाए कि राज्या में आपदा है अंतरिम रहात की पहली किष्दो और राणिती कर रहे है इससे बड़ी आपदा नहीं आएगी राणिती करने के लिए और समय मिला है अभी हमारे सत्तर होंगे चुनाव होंगे तो और राणिती करना इसोमें मेरा ध्यान आपदा से प्रभावित-भूइट बचाना है जो रहात हमारे पास-पևने संसादनों से वह पहुंचाना है और उनके जो जखम है जिस आदवी ने अपना घर तिनका तिनका जोड़ कर बनाया होता है अगर वो उजड़ जाए सिर्फ उनके जखमों को अभी टेंप्रेरी महरम लगा कर उन्हें द्वारा से बसाने का निन्या हमारी सरकार का क्रत प्रदेश में बाहरी राज्यों के फेरी वालों की आमद लगतार बढ़ती जा रहे है सरकारी तंत्र को धोखा दे कर लाखो का घर्टिय समान प्रदेश में बिना बिल के पहुँच रहा है वह आज बिलासपूर के घुमरावी में वैपारियों ने एक जुटता और प्षानविन की तो इनके पास समान का कोई बिल नहीं मेला है रानी की बात तब हुई जब अधार कार्ट में सभी की जनमति थी भी लगभग एक जैसे है थी आपको बता दी कि वैपारियों द्वारा पकड़े गए फेरी वालों को पहले ठाने ले जाया गया जहाँ पुलि द्वारा पक्राइब अधार के जब यह जाते हैं वह पुली स्टिस्टेशन में पुराते हैं इस तरह जो उसकी वेरिटेशन कर रहे हैं जैसा ही होगा हूं तो अगलाव जैसी कारवाई है तो प्रणे लगाने का जो है फंड़मेंटर राइट साहे जो अपना बेवार कर स सकते हैं मगर इनके बास कोई रिजिस्ट्रेशन या अधारकार्ड या कोई ऐसा वेरिफिक्शन है उसको हम कर सकते हैं और बाकि वह जैसे बूरे थे समान उगया इनका जब तकना है वह नहीं किया जा सकता है अगर वह बिना टेक्स के समाने है तो उसकी दिए जो एक्सारी हमारे में आये थे तो तो है ऐसा चो बात हुई हमंने बॉलाभे हम इनका वजिक्शन है भी चेक करवाते हैं वेरिफिक्शन है बाकि हमने लूरे की टीम को बिब लाई है जो यहां कि समान की वारड वज़ीचन करेंगे इसी समर में सारे बेवारी भाई बाकी भी ही हमारी क विलास्पूर में प्राकिर्तिक आप्दा के चलते सबसे ज्यादा नुक्सान लोक नरमार्वय भाग को शड़कों को हुआ है अश्वार आई आप्दा का असर विलास्पूर के चारों मंडलों में ज्यादा देखने को मिला गौर तलब है कि भुवास्खलन के चलते विलासपूर जिले के कुल 563 सडकों में से 277 सडके परभावित हुई थी जिसमें से 50 ऐसी सडके हैं जिने ज्यादा नुक्सान पहुचा था वाईल लोक निर्मार विभाग द्वारा परभावित सडकों पर 45 जिसमें 9 विभाग और 36 प्राइबिट जिसमें हायर कर दिन राज सडकों को खोलने का प्रयास किया जा रहा है इस बात की जानकारी देते हुए लोक निर्मार विभाग के अधिक्षड अभ्यांता जीत सिंग ठाकुर ने कहा कि इस बार हुई भारी बारिस के चलते लोक निर्मार विभाग को 74 करूर का नुक्सान हुआ है दिश्टिक्ट बिलासपूर में हमारे जो फोर दिविजिन और फोर कंस्टिनिस में अबाउट सेंटी फोर क्रोर के लासे हैं डिफनेट अरियाज में हमारे 563 रोट में 277 रोट जो थे वो डेमेज हुए है बहुत जादा डेमेज इस हुआ है और फिफ्टी जो था उसमें काफी जादा जो है वाशोट भी हो चुके के रोट उगरा और उसमें रिटेनिंग वाल उगरा काफी जो डेमेज हुए है एर मारे जितने भी एकसnez होगा रहा है है अस्डीोस हैं और जैइज हैं और सब लोग जो है दिन रात लगे हैं सरकों को खोलने के लिए जो रहना दीवी वाला एरिया है उसके सारे के सारे रोट हम लोगोंने खोल दिय हैं इस जो बरसात हुई है अभी जो काफी ज़गध इसमें लोगा गी को ऐसे दो पर शा नहीं एक एक मरूं करों का करनों है कि लोग जो है मलवे को उठाने नहीं दे रही है क्योंकि एक नैच्रल डिजास्टर है इसमें पिडोलडी का तो कोई रोल नहीं रहता है कि लैंड्सलाइट्स आता है अब लैंड्सलाइट्स को अगर हम जब तक उसको लिफ्ट नहीं करेंगे तब तक सड़क नहीं खोल मुलक नहीं